साथ संकेत बताते हैं कि मनुष्य का अच्छा वक्त आने वाला है। मित्रों हिंदू धर्म शास्त्रों में समय को बहुत ही शक्तिशाली बताया गया है। वो समय का पहिया ही है जो मनुष्यों को खुशी गम, लाभानी और जीवन मृत्यू से परिचित करवाता है। मित्रों आपने भी देखा होगा कि समय का चक्र जब परिवर्तित होता है तो राजा को रंक और रंक को राजा बना देता है और ऐसा माना जाता है कि समय के कारण ही मनुष्य के जीवन में कभी खुशी आती है तो कभी दुख भी उन्हें जहेलने पड़ते हैं। लेकिन क्या आपने कभी ये सोचा है कि आपके जीवन में शुब समय आने वाला है। इसका पहले ही पता कैसे किया जा सकता है। अगर नहीं तो चलिए आज की इस वीडियो में। हम आपको उन संकेतों के बारे में बताते हैं जिन्हें जानने के बाद आप भी अपने जीवन में होने व भगवान श्री कृष्ण से मिलने आये तो उन्होंने भगवान से पूछा ही नारायन कृपया कर ये बताये कि कोई भी मनुष्य अपने जीवन में आने वाले शुब समय के बारे में पहले से ही कैसे जान सकता है। तब भगवान कृष्ण ने उत्तर दिया। ही देवर्शी मैं स्वयम मनुष्यों को समय परिवर्थित होने से पहले ही कुछ संकेत पशुपक्षियों, छोटे बच्चों और अपने भगतों द्वारा पहुचाता हूँ। जिन ही ज्यानी मनुष्य तो समझ लेते हैं लेकिन अज्यानी मनुष्य उन्हें भाप नहीं पाते। ही और किसी दिशा की ओर ले जा रहा है, तब ऐसे मनुष्यों को ये समझ लेना चाहिए कि आने वाले समय में उनके भाग्य का द्वार खुलने वाला है और उन्हीं काम्याबी की नई राह मिलने वाली है। ऐसे समय में मैं स्वयम मनुष्यों की सहायता करता हूँ। तो मित्र जब कोई मनुश्य प्रसन रहने लगता है या फिर उसके चेहरे पर हर वक्त मुस्कान दिखाए दे, अर्थात वो मुस्कान से भरा हुआ रहता हो और ऐसा मनुश्य जब अपने क्रोध पर विजय प्राप्त कर लेता है, तो उसे समझ लेना चाहिए कि उसके जीवन में अब स्वयम वास करते हैं और ऐसे में जब मनुश्य का मन प्रसन रहने लगे तो उसे समझ लेना चाहिए कि उसके जीवन में अच्छे समय का आगमन होने वाला है, इसके आगे भगवान क्रिश्न तीसरे संकेत के बारे में बताते हैं कि जब किसी मनुश्य के द्वार पर गोर अ अथात गाय बार बार खाने को आए या फिर बंदर उसके घर की चीजें अपने आप उठा कर ले जाने लगे या फिर उसके घर के प्रांगण में बिल्ली बच्चों को जन दे या फिर पक्शी उसके घर में आकर अपना बसेरा बनाए और चैहकने लगे तब मनुश्य को सम जाना चाहिए कि आने वाला समय उसको पहले से और ज्यादा शक्तिशाली बनाने वाला है और वे अपने जीवन में नई नई उचायां छूने वाला है। मित्रों आपने भी बड़े बुजुर्गों को ये कहते सुना होगा कि छोटे बच्चे ईश्वर का रोप होते हैं और वे हमेशा आपके लिए शुभी होते हैं। इसके बारे में आप स्वयम क्या सोचते हैं ये भी निचे कमेंट में लिखें। वे हम लक्षमी वास करने वाली है। ऐसे में उस मनुष्य को सारी परेशानियों से चुटकारा मिलने वाला है और धन भी उसके घर में ठहरने वाला है। जो पहले नहीं ठहरता था। फिर भगवान क्रिशन आगे बताते हैं कि जो अगला संकेत में मनुष्यों को भेजता हूं। जिससे वे जान सके कि उनका शुब समय शुरू होने वाला है, वो ये है कि जब भी कोई मनुष्य पूजा की थाली लिये हुए, भगवान की आरती कर रहा हो और उसे ऐसा प्रतीत हो कि उसे देखकर भगवान की मूरत मुस्कुरा रही है या फिर बड़े दिनों के बाद उ उसका शुब समय आने वाला है, इसके बाद सात्वे संकेत के बारे में भगवान कृश्न बताते हैं कि जब कोई मनुष्य सुबह सुबह किसी शुब कार्य को करने के लिए घर से निकलता है और रास्ते में उसे गौर अर्थात गाय माता के दर्शन हो जाए या फिर किसी सा भगवान कृश्न बताते हैं, ही नारद, इन सब के अलावा जब किसी मनुष्य को संध्या के समय जल से भरा पात्र या फिर दूद से भरा पात्र, किसी के द्वारा उसे प्राप्त हो या फिर कोई उसे मिठाई दे तब भी उसे समझ जाना चाहिए कि अब उसके भाग्या खुलने वाले हैं, तो मित्रो ये थे वो साथ संकेत, जिन्हें जानकर या फिर महसूस करके आप अपने आने वाले शुब समय को भली भाती पहचान सकते हैं, लेकिन भगवान कृश्न ने ऐसे ही कुछ संकेत और भी बताए हैं, जो मनुष्यों के जीवन में आने वाले जानना चाहते हैं, तो हमें नीचे कमेंट करके अवश्य बताए, अगर जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेय करें और चैनल को सब्सक्राइब करके ब्याल नोटिफिकेशन को आल पर सेट कर ले वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद